ये नया आधुनिक मशीन जो है अभी जैसे हम यूट्यूब पर देखें और हम लाएं, पहले तो डर लग रहा था जो इतना महंगा मशीन लेके हम लाएंगे चलेगा ना चलेगा।
जी।
देखिए बिल्कुल तेल नहीं है इसमें।
दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल पे एक नया वीडियो के साथ। दोस्तों, अपना स्वरोजगार करने के लिए क्या ज़रूरत होता है? थोड़ी सी जिद, थोड़ी सी जानकारी, थोड़ी सी पूंजी और बहुत सारा मेहनत। अगर ये चीज़ें आपके पास है, इस चीज़ को अगर आप लगा सकते हैं तो आप अपना खुद का स्वरोजगार शुरू कर सकते हैं। आपको सफल होने के रास्ते में क्या-क्या चीज़ें की दिक्कत आएंगी, क्या-क्या चीज़ आपको झेलना पड़ेगा, महसूस करना पड़ेगा, उन अनुभव को जानने का हम प्रयास बराबर करते रहते हैं। और इसी प्रयास को एक कदम आगे बढ़ाते हुए आज हम पहुंच चुके हैं मुजफ्फरपुर के कटरा में। और यहाँ पे एक हम शख्स हैं, अनीश जी हमारे साथ हैं, इनसे हम कुछ बातचीत करेंगे। इन्होंने दो मशीनें लगा रखी है, एक आटा चक्की पल्वराइजर मशीन है और एक oil mill है, हमारे पीछे आप देख सकते हैं। तो एक एक करके हम दोनों मशीनों के बारे में बात करेंगे। अगर वीडियो ज़्यादा लंबा होगा तो हम दूसरे वीडियो में हम हो सकता है कि एक मशीन के बारे में बात करें। पहले इनका स्वागत कर लेते हैं, बातचीत करते हैं। सर नमस्कार, स्वागत है। आप अपना एक छोटा सा परिचय दे दीजिए पहले।
जी मेरा नाम अनीश कुमार हुआ। मेरा मतलब अपना यह छोटा सा एक कारोबार है और हमारा
जी, कितना कितना दिन से कारोबार आपका है?
देखिए ऐसे तो 20 सालों से हम मतलब आटा चक्की रखे हुए हैं, लेकिन ये नया आधुनिक मशीन जो है अभी जैसे हम यूट्यूब पर देखें और हम लाए साक्षी इंटरप्राइजेज से और अभी चला रहे हैं।
जी। अच्छा, तो नया आधुनिक मशीन, जितना आधुनिक रहता है रिस्क उतना ही बड़ा हो जाता है। तो इतना बड़ा रिस्क लेने के लिए आप कैसे सोचे?
देखिए पहले तो डर लग रहा था जो इतना महंगा मशीन लेके हम लाएंगे चलेगा ना चलेगा, लेकिन लाने के बाद हम पूरा संतुष्ट हैं।
संतुष्ट है ना? पहले इस मशीन के बारे में बात कर लेते हैं। oil mill की ये मशीन है। oil mill की मशीन कितने वाट की है?
जी ये 4500 वाट की है और लमसम इसका क्षमता जो है 50 किलो घंटा में अभी तक हम निकाले हैं इसमें।
50 किलो का पकड़।
हाँ, एक ही बार में तेल निकल जाता है पूरा बिल्कुल, और तेल में गाद बिल्कुल ही नहीं आता है।
हाँ, क्योंकि ये चीज़ लोग बताते रहते हैं कि एक ही बार में आप 98%, 99% निकाल सकते हैं। सच्चाई तो है ये।
जी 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 बिल्कुल सच्चाई है, क्योंकि हम करके देखे हैं। पहले तो हमको भी लग रहा था ऐसा हो नहीं सकता है, क्योंकि देखते थे पुरानी मशीन में 2 बार 3 बार 4-4 बार लोग पेरते हैं पानी डाल डाल के तेल, उसमें क्या होता है तेल ख़राब हो जाता है, उस तेल का लाइफ नहीं रहता है। और इसका है आप 5 साल भी तेल पेरा के रख दो अपने घर में, ख़राब नहीं होगा।
खराब जो पैकिंग करने वाला मटेरियल आता है।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा तेल निकलता है।
कस्टमर आपके संतुष्ट हैं?
हाँ हाँ, बिल्कुल संतुष्ट हैं। अभी भी सभी लोग पुराने आए हुए हैं।
हम लोग कस्टमर बैठे हुए हैं।
अच्छा, ये सब लोग कस्टमर ही हैं, इनसे बात कर लेते हैं। तेल खाए हैं इस मशीन का?
जी हाँ, बहुत अच्छी है, इसमें कोई किस्म का माने खराबी अभी तक नहीं आया है।
खड़ी जो पहले वाला मशीन में आता था वो, और ये जब खड़ी आता है एक के बार में सारा तेल निकल जाता है।
जहाँ सारा तेल निकल जाता है और इसे उससे जो निकलता था उससे अधिक तेल निकलता है।
अच्छा, उसमें 3 3.5 किलो में 1 किलो निकलता था।
हाँ, और इसमें जो अच्छा तोरी रहता है या सरसों, इसमें माने उसे 3 किलो से ऊपरे एक आध 50 ग्राम निकल जाता है।
अच्छा, पहले से ज़्यादा निकल जाता है और वो पहले वाली मशीन से बेहतर निकलता है, ये कस्टमर का कहना है। क्या क्या चीज़ इसमें आप निकाल लिए हैं?
देखिए, इसमें आपको मूंगफली, तिल और अंडी, जिसको आप लोग चाहे अब जो भाषा हम लोग भाषा में उसको अंडी बोलते हैं, उसके बाद में आपको बादाम, कपास, अरंडी, करंडी, जो भी होता है, जो भी तेल निकालना है, आधा किलो, एक पाव भी इसमें आप तेल निकाल सकते हैं।
क्योंकि बड़ी वाली मशीन है उसमें कम से कम 4-5 किलो डालिएगा तो निकलेगा।
जी जी, इसमें आप आधा किलो, एक पाव तक तेल निकाल सकते हैं। इसमें एक बूंद भी तेल आपका वेस्ट नहीं जाएगा, जो भी होगा बिल्कुल निकल जाएगा। और सबसे बड़ी खासियत है, ठंडा तेल निकलता है इसमें। जैसे अभी हम पेरना शुरू करेंगे, आप देखिएगा जो झांस थोड़ा भी नहीं आएगा, ये कढ़ाई में जाने के बाद ही झांस निकलेगा इसका।
अच्छा, इसका जो ओरिजिनल झांस होता है वो एकदम उसी में बना रहता है।
जी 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 जी, बिल्कुल।
बार बार अगर आप खड़ी को डालते हैं तो उसका जो भी झांस होता है वो निकल जाता है तेल का।
जी
इसका एक फ़ायदा ये भी है कि एक ही बार में निकालते हैं तेल, झांस तेल में जो का तेल बरकरार बना रहता है।
जी,
इसको ऑपरेट करना, चलाना कितना मुश्किल है?
बहुत बहुत ही आसान है, लेकिन जानकारी होना चाहिए।
जी, जानकारी होना चाहिए।
अब जब तक जानकारी नहीं लीजिएगा तब तक आपको समझ में नहीं आएगा। जानकारी चलाना बहुत आसान है, एक सिंगल फेज पे ही चला रहे हैं हम इसको, और एक अर्थ है और एक सिंगल फेज है। और इसमें हीटर दिया हुआ है, हीटर को अपने हिसाब से आप सेट, जैसा माल है वैसा सेट कर दीजिए। इसमें यही है जो सूखा हुआ माल होना चाहिए। इसमें जैसे वो लोग पानी डाल के जो पेरते हैं वो पानी नहीं पड़ेगा इसमें। इसमें जितना अच्छा सूखा हुआ माल है आपको अच्छा यील्ड देगा इसमें।
रोज का कितना इसमें से पेड़ के निकाल लेते हैं?
अभी तो 5 कुंटल 6 कुंटल प्रतिदिन, अभी जैसे पर्व का समय है तो 5 कुंटल 6 कुंटल, अभी भी देखिए बोरा का लाइन लगा हुआ है, मतलब 5 कुंटल 6 कुंटल हम डेली निकाल रहे हैं अभी।
5 से 6 कुंटल, बहुत बड़ा नंबर होता है।
जी जी,
रोज भी कंटिन्यू कितना घंटा चला लेते हैं आप?
इसमें लमसम वही खाना खाने के टाइम में बंद करते हैं, या लाइट कट गया आधा घंटा के लिए तो बंद रहता है, नहीं तो कंटिन्यू चालू रहता है, कोई दिक्कत नहीं आता है।
लगातार चलते रहता है।
इसमें पंखा दिया हुआ है, जो इसको ठंडा करके रखता है। तो लगातार भी चलाइए तो भी कोई दिक्कत नहीं है।
कितना दिन से इस मशीन को चला रहे हैं?
अभी तो हमको 2 महीना हो गया इसको लाए हुए।
2 महीना से लगातार जो दिन रात चला रहे हैं, जब चला रहे हैं, अभी तक कोई दिक्कत नहीं हुआ है?
नहीं देखिए, ऐसे डेली तो उतना चलता नहीं है, अभी पर्व का टाइम है तो थोड़ा ज़्यादा ये आता है, तो अभी 5 घंटा 6 घंटा कभी 8 घंटा भी चला दिए हैं इसको, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ा है इस मशीन पर।
चलिए 8 घंटा तक भी कंटिन्यू चल सकता है मशीन, ये फीडबैक है अनीश जी का, ये कहना है। अब थोड़ा चला करके देखें, ऑपरेट करके कैसे काम करता है मशीन।
देखिए इसमें ये एक MCB दिए हुआ है, इस MCB को हम ऑन करते हैं।
जी।
उसके बाद हीटर का स्विच है, जो हीटर का स्विच हम देते हैं तो यहाँ हीटर शो करने लगता है। लमसम जैसे ब्लैक तोरी है तो उसको पहनने के लिए हमको जैसे 270 पे हम रखे हुए हैं, 270 जब नीचे वाला की तरह ही ऊपर आ जाए तो उसके बाद स्टार्ट कर दीजिए, चालू कर दिए।
जी।
अब मशीन हमारा चालू हो गया। आवाज़ बिल्कुल नहीं है मशीन में, साउंड बिल्कुल नहीं है।
अच्छा, साउंड तो नहीं है, बिल्कुल नहीं है,
अब इसमें हम जैसे माल रखेंगे, ये देखिए, हाँ माल लगते ही तेल निकलना शुरू हो गया।
साउंड इधर निकलना भी शुरू हो गया है,
तेल भी एकदम ठंडा निकलता है, चाहे जितने देर के बाद आप हाथ लगा लो, बिल्कुल ठंडा तेल निकलता है। और देखिए ये दुकान से लाया हुआ बिल्कुल ही साफ किया हुआ नहीं है, फिर भी पेरने नहीं है, फिर भी पेरने में कोई कठिनाई नहीं होता है।
साफ किया हुआ नहीं है।
और आप देख सकते हैं जो इसका खल्ली भी जो है बिल्कुल ही पतला आ रहा है, बिल्कुल ठंडा है, बिल्कुल ठंडा है। देखिए यदि गर्म रहता है तो हाथ जलता है इसमें, बिल्कुल ठंडा तेल है।
तो दोस्तों ये था oil mill का रिव्यू। oil mill का जो जेन्युइन रिव्यू था हमने आपको दिखाया अभी अनीश जी के यहाँ से। अनीश जी, थोड़ा सा हम जानेंगे साक्षी इंटरप्राइजेज के बारे में, उनके सर्विस के बारे में कैसा है उसके बारे में बताइए।
देखिए उनके बारे में क्या कहें आपको, वो जब से उनसे मुलाकात हुई है एक अपनापन सा बन गया है दोनों आदमी के बीच में।
जी।
बहुत ही अच्छे लोग हैं और जब से उनसे मशीन लाए हैं हम भी खुश हैं। और जो लोग हमारे पास आते हैं उनको भी हम बोलते हैं जो भाई किसी से भी मशीन पैसा दे के ही लाना है, कोई फ्री में तो देगा ही नहीं। तो ऐसा आदमी से लीजिए जो आपको वक्त पर काम आए। जब भी कोई कठिनाई होता है या पूछना होता है तो उनको फ़ोन लगाते हैं, वो बेचारे दौड़े चले आते हैं हमारे पास, और इतना अच्छा उनका स्वभाव है जो मत पूछिए। हम उनसे मशीन लेके बहुत खुश हैं और बहुत ही अच्छा माने फील कर रहे हैं हम।
तो चलिए, आप भी उनसे संपर्क करना चाहते हैं तो उनका नंबर डिस्प्ले पे आ रहा है साक्षी इंटरप्राइजेज का, आप उनसे बातचीत कर सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। अगर आप विजिट करना चाहें तो एड्रेस भी आ रहा है मुजफ्फरपुर का, उनके ऑफिस का, उनके वेयर हाउस का, आप वहां पे जाके बातचीत कर सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं, अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम बहुत ज़्यादा वीडियो को लंबा नहीं करते हैं। अगले वीडियो में मिलते हैं किसी नए आइडिया, किसी नए रोज़गार के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।